नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम कुछ जनरल स्टडीज़ क्वेश्चन का डिस्कशन करेंगे जो आपके अमूमन लगभग सभी एग्जाम में हेल्पफुल रहेंगे, चाहे आपका BPSC assistant public sanitary waste management का ऑफिसर एग्जाम हो, बिहार एसएससी का एग्जाम हो या और कोई भी एग्जाम हो जिसमें भी जीएस पूछता है, सब में आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। जीएस का ओवरऑल जो सिलेबस रहता है लगभग हर चीज़ को टच किया गया है, तो सभी से क्वेश्चन रहेगा, समझिए प्रैक्टिस क्वेश्चन की तरह पर। और एक एक क्वेश्चन को डिस्कशन करेंगे दोस्तों, क्योंकि क्वेश्चन जो है उसका जो आंसर के अलावा जो और ऑप्शन है उसका भी डिस्कशन करेंगे ताकि आपके में और नॉलेज थोड़ा बिल्डअप हो। ओके, तो आइए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। फर्स्ट है, कपास की खेती के लिए सबसे उपयुक्त मिट्टी है। कपास, कॉटन का जो क्रॉप है, कॉटन क्रॉप सबसे बेस्ट किसमें उग पाता है तो काली मिट्टी में। आपने पढ़ा भी होगा, जो कपास उगता है काली मिट्टी में सबसे बढ़िया उग पाता है, उसमें ज़्यादा उसका प्रोडक्शन होता है। काली मिट्टी को हम रेगुर मिट्टी भी कहते हैं। ओके, और ये बेसाल्ट, बेसाल्ट चट्टान हम जानते होंगे, इग्नियस रॉक, आग्नेय चट्टान, जब आग्नेय चट्टान से ही बाद में क्या बनता है, बेसाल्ट बनती है। आग्नेय चट्टान का ही एक रूप है बेसाल्ट ग्रेनाइट, उसी से क्या बनता है, काली मिट्टी बनता है। ओके, काली मिट्टी का विस्तार आप जानते हैं, ये आपका महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, ये सब, इन सब राज्यों में है। और वहीं पर यहाँ पर इसका गुजरात में और महाराष्ट्र में कपास का प्रोडक्शन भी सबसे ज़्यादा होता है। ओके, यहाँ देखिए दोस्तों, एक है लाल मिट्टी। तो लाल मिट्टी में तंबाकू, लाल मिट्टी में टोबैको का प्रोडक्शन बढ़िया होता है। और लेटेराइट, लेटेराइट में चाय की खेती हो पाती है, लेटेराइट में चाय की खेती हो पाती है। ओके, तो ये सभी ऑप्शन को हम लोग ने देखा था। हमारा आंसर क्या हो गया तो काली मिट्टी। सेकेंड देखिए, निम्नलिखित में से किस वर्ष महात्मा गांधी ने भारत छोड़ो आंदोलन को सूत्रपात किया? मतलब महात्मा गांधी ने भारत छोड़ो आंदोलन कब स्टार्ट किया? तो सभी को पता है 1942 में, 8 अगस्त 1942 को दोस्तों ग्वालियर टैंक, मुंबई के ग्वालियर टैंक से भारत छोड़ो आंदोलन की गांधी जी ने मतलब एक प्रकार से स्टार्ट किया था 8 अगस्त 1942 को। और इसी रात को ऑपरेशन जियो जीरो आवर के अंतर्गत लगभग जो है इस आंदोलन से जुड़े हुए बहुत सारे जो नेताओं थे उनको गिरफ्तार कर लिया गया था, जैसे गांधी जी को गिरफ्तार कर लिया गया था, आपने पढ़ा भी होगा। राजेंद्र प्रसाद को गिरफ्तार करके बांकीपुर जेल में रख दिया गया था, जेपी जयप्रकाश नारायण को गिरफ्तार करके हजारीबाग जेल में रख दिया गया था। बहुत सारे नेताओं को गिरफ्तार कर लिया गया था ताकि ये आंदोलन मतलब सही से ना चल पाए, लेकिन फिर भी ये आंदोलन बहुत बढ़िया तरीके से चला था। तो 1942 में ये आंदोलन स्टार्ट हुआ था। 1930 में आप जानते होंगे गांधी जी ने साबरमती आश्रम से जो दांडी यात्रा स्टार्ट की थी, दांडी मार्च जो स्टार्ट किया था दोस्तों नमक तोड़ो, और उसी के बाद से सभी ने अवज्ञा आंदोलन, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट स्टार्ट हुआ था 1930 से 1934 तक चला था। 1928 में साइमन कमीशन भारत आया था।
और 1920 में असहयोग आंदोलन, गांधी जी ने असहयोग आंदोलन 1 अगस्त 1920 को स्टार्ट किया था, जो कि फिर बाद में 5 फरवरी 2022 को जो सॉरी 5 फरवरी 1922 को गोरखपुर में चौरा चौरी कांड हो गया था, जबकि गांधी जी ने इस कानून को वापस ले लिया था। ऑल राइट, तो हमारा आंसर क्या हो गया? डी, भारत छोड़ो आंदोलन। याद रखिएगा भारत छोड़ो आंदोलन। और 8 अगस्त 1940 को, 8 अगस्त 1940 को याद रखिएगा, 8 अगस्त 1940 को अगस्त प्रस्ताव, अगस्त प्रस्ताव अंग्रेजों जो है इंडिया में लाए थे अगस्त प्रस्ताव, ये भी ध्यान रखिए, कभी कभी पूछ देता है कि अगस्त प्रस्ताव कब आया था। और 1942 में क्रिप्स मिशन, 1942 में क्रिप्स मिशन भारत आया था, जिसको गांधी जी ने आउटडेटेड चेक मतलब बोला था कि आउटडेटेड ये चेक है। और 1940 में ही पहली बार मतलब पहली बार पाकिस्तान की मांग कब की गई थी तो 1940 में। ये तीनों पॉइंट भी ध्यान रखिएगा। 1940 में पाकिस्तान की मांग पहली बार की गई थी और 8 अगस्त 1940 को अगस्त प्रस्ताव, अगस्त प्रस्ताव आया था। ये पूछता है कि अगस्त प्रस्ताव कब आया था तो 8 अगस्त 1940 को। और 1942 में तो अपना भारत छोड़ो आंदोलन जो है स्टार्ट हुआ था, या इसी में क्रिप्स मिशन इंडिया आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्ड नंबर देखते हैं। शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 कितनी आयु के बच्चों के लिए लागू किया जाता है? राइट टू एजुकेशन जो है, राइट टू एजुकेशन एक्ट 2009 का, देखिए right to education act, right to education act आया कब था दोस्तों? 2009 में ये आया था, लेकिन लागू कब हुआ राइट टू एजुकेशन? तो 1 अप्रैल 2010 को ये लागू हुआ, ध्यान रखिएगा 1 अप्रैल 2010 को लागू हुआ। आया था ये अधिनियम 2009 में, लेकिन लागू हुआ 1 अप्रैल 2010 को। इसमें 6 से 14 वर्ष के बच्चों को ये मतलब ये उस पर अप्लाई एप्लीकेबल है 6 से 14 वर्ष के बच्चों के लिए, ताकि उसको निःशुल्क शिक्षा देना है। ये पेरेंट्स का भी कर्तव्य होगा कि उसको 6 वर्ष से लेकर 14 वर्ष तक निःशुल्क शिक्षा उसको उपलब्ध कराए, याद रखिएगा। अब तो न्यू नई शिक्षा नीति आ गई दोस्तों, न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 में आया है 29 जुलाई 2020 को। ये आया है आपका 29 जुलाई, डेट याद रखिएगा, पूछ सकता है, 29 जुलाई 2020 को न्यू एजुकेशन पॉलिसी 1986 के बाद, 1986 के बाद दोस्तों 24 साल बाद, 24 साल बाद आया है आपका न्यू एजुकेशन पॉलिसी। इसमें क्या है कि टेन प्लस टू के स्थान पर, टेन प्लस टू के स्थान पे five plus three plus three plus four, five plus three plus three plus four मतलब इस पर बेस्ड है। नया एजुकेशन पॉलिसी जो है वो टेन प्लस टू के स्थान पर five plus three plus three plus four पर बेस्ड है, याद रखिएगा। कस्तूरी रंगन समिति की सिफारिश पर न्यू एजुकेशन पॉलिसी को लाया गया है। ऑल राइट, तो हमारा थर्ड का ऑप्शन आंसर क्या हो गया? सी। फोर्थ, विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय क्या है? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो जिनेवा में, आप जानते होंगे। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना एस्टेब्लिश कब हुआ था ये? तो 7 अप्रैल 1948 को वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना हुई थी, हेडक्वार्टर जिनेवा में है। और 7 अप्रैल को हम विश्व स्वास्थ्य दिवस भी मनाते हैं, वर्ल्ड हेल्थ डे 7 अप्रैल को दोस्तों मनाते हैं। पेरिस में आपका यूनेस्को का हेडक्वार्टर है।
यूनेस्को का हेडक्वार्टर आपका पेरिस में है। और न्यूयॉर्क में आपका संयुक्त राष्ट्र संघ, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन हो गया, यूनिसेफ हो गया, संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष हो गया, इस सब का मुख्यालय कहाँ दोस्तों? न्यूयॉर्क में। याद रखिएगा फिर से, संयुक्त राष्ट्र संघ मतलब United Nation Organisation, UNICEF, UNICEF और यूनेस्को दोनों अलग है, यूनेस्को दोनों अलग अलग है दोस्तों। तो यूनिसेफ का हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क में और संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष का भी हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क में। पेरिस में आपका यूनेस्को जो विश्व विरासत सूची जारी करता है, यूनेस्को में है उसका पेरिस, सॉरी पेरिस में है उसका हेडक्वार्टर। और लंदन में एमनेस्टी इंटरनेशनल, एमनेस्टी इंटरनेशनल का हेडक्वार्टर कहाँ है तो आपका लंदन में है। जिनेवा में वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अलावा आपका विश्व व्यापार संगठन, बीपीएससी हाल ही में क्वेश्चन पूछी थी, विश्व व्यापार संगठन, भारत जो है इसका विश्व व्यापार संगठन का मेंबर कब बना था, तो आगे पूछ सकते हैं कि उसका हेडक्वार्टर कहाँ है, तो इसका भी हेडक्वार्टर है आपका जिनेवा में ही है। इंटरनेशनल लेवल ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर जिनेवा में है, ये ध्यान रखिएगा। तो फोर्थ का ए। इस प्रकार से आपको चारों ऑप्शन के बारे में जब आपको दोस्तों पता होगा ना, तो आपका एक भी मतलब क्वेश्चन नहीं छूटेगा। और कोई क्वेश्चन मान लीजिए आपका आता भी नहीं होगा, आपका पढ़ा भी नहीं होगा, तो आप ऑप्शन के हिसाब से उसका आंसर जरूर दे सकते हैं। तो स्टडी का ये अप्रोच होना चाहिए, ओके। ये नहीं कि हम क्वेश्चन पढ़े और उसका एक आंसर जो है हमें मतलब बस पता हो और, और के बारे में जानकारी ना हो, ये नहीं। आप पढ़ें, इसी को क्वालिटी एजुकेशन कहते हैं कि आप मतलब पढ़ें तो अच्छे से पढ़ें, पूरे नॉलेज लेके पढ़ें, कम से कम इतना डीप में भी नहीं घुस जाना, पीएचडी नहीं करना है, लेकिन कम से कम जो आपका सिलेबस का है उतना तो आपको होना चाहिए। नेक्स्ट है, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग को निम्नलिखित में से किस खोज के श्रेय श्रेय दिया जाता है? मतलब अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने किस चीज़ का खोज किया था? एक्स किरण का, गुरुत्वाकर्षण का या पेनिसिलिन का? तो सबसे पहले पेनिसिलिन का खोज सब कौन किया था? तो Alexander Fleming. Okay, Alexander Fleming जब स्ट्रेप्टोमाइसिन पे काम कर रहे थे, फंजाई पे काम कर रहे थे, उन्होंने पेनिसिलिन का खोज किया था। और एक्स किरण का खोज किसने किया? तो एक्सरे का विलियम रोएंटजन। गुरुत्वाकर्षण तो जानते होंगे, न्यूटन ने गुरुत्वाकर्षण के बारे में अच्छी तरह से बताया है। ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स, दूरस्थ शिक्षा का सर्वोत्तम संस्था है, मतलब डिस्टेंस एजुकेशन का सबसे बेस्ट ऑर्गेनाइजेशन कौन है? विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी या आपका दूरस्थ शिक्षा परिषद डिस्टेंस एजुकेशन काउंसिल, वैज्ञानिक एंड वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद सीएसआर जिसको बोलते हैं, सेंट्रल साइंटिफिक इंडस्ट्रियल रिसर्च, या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो दूरस्थ शिक्षा परिषद, दूरस्थ शिक्षा का सर्वोत्तम संस्था कौन है? तो बी ऑप्शन करेक्ट है, सिक्स का B. University university grant commission का दोस्तों आपको पता होना चाहिए, इसका वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? तो जगदीश कुमार। कौन है? जगदीश कुमार है। और सीएसआर के जो मतलब अध्यक्ष तो प्रधानमंत्री खुद होते हैं, और हाल ही में इनका महानिदेशक बनाया गया है नल्ला थम्बी कैलाश सेल्वी को। ये भी ध्यान रखें, करंट अफेयर्स का टॉपिक हो सकता है। सीएसआर की प्रमुख अभी हाल ही में महानिदेशक किसको बनाया गया? तो नल्ला थम्बी कैलाश सेल्वी। और अध्यक्ष तो स्वयं प्रधानमंत्री होते हैं। स्थापना उन्नीस सौ बयालीस में, सीएसआर का स्थापना उन्नीस सौ बयालीस में हुआ था। ऑल राइट, और ये Shanti Swarup Bhatnagar award science and technology के क्षेत्र में दोस्तों शांति स्वरूप भटनागर अवार्ड ये प्रदान करता है, ये भी ध्यान रखिए सीएसआईआर के बारे में।
सेवेंथ, युवा गणितज्ञों के लिए 2021 के रामानुजन पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो रामानुजन अवार्ड दोस्तों नीतू, नीत, नीना, नीना गुप्ता, आप नाम भी सुना होगा उन दिनों कि नीना गुप्ता को रामानुजन अवार्ड दिया गया। ओके, तो सेवेंथ का ए। एट, जनगणना 2011 के अनुसार भारत में महिला इज टू पुरुष लिंग का अनुपात कितना है? महिला अपन पुरुष का मतलब 2011 का जो जनगणना है ओवरऑल मतलब का लिंगानुपात पूछ रहा है, ठीक है। 1000 पुरुष पे कितनी महिलाएं थी 2011 में? तो 943। 2011 में दोस्तों 943 था, 2001 में पूछता तो 933 था। ध्यान रखिएगा 2001 में 933, 2011 में 943 था। ओके, सबसे ज़्यादा जंगा लिंगानुपात कहाँ पर था? तो आपका केरल में था, दस सौ चौरासी, मतलब एक हज़ार पुरुष पर दस सौ चौरासी महिलाएं थी वहाँ पर केरल में। और सबसे कम लिंगानुपात 879 कहाँ आपका? हरियाणा में, 879 हरियाणा में था 2011 की जनगणना के अनुसार। और इसी को कम करने के लिए दोस्तों बाईस जनवरी, बाईस जनवरी 2015 को, बाईस जनवरी 2015 को पानीपत हरियाणा से, पानीपत हरियाणा से बेटी बचाओ बेटी अभियान, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ अभियान स्टार्ट किया गया था। प्रधानमंत्री मोदी जी खुद किए थे 22 जनवरी 2015 को बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान पानीपत हरियाणा से। ये भी क्वेश्चन पूछता है। ओके, चूँकि वहाँ पर लिंगानुपात बहुत कम है, फिर फीमेल फिटिसाइड की घटनाएं बहुत ज़्यादा होती है हरियाणा में, यही कारण है। नाइन्थ, अकबर ने निम्नलिखित में से किस नगर की स्थापना की और उसे अपना राजधानी बनाया? तो अकबर दोस्तों आप जानते होंगे फतेहपुर सीकरी, फतेहपुर सीकरी को अपना मतलब स्थापना की और वहीं पर अपना राजधानी बनाया था। 1571 में फतेहपुर सीकरी को निर्माण करवाया था। गुजरात और गुजरात उपलक्ष्य के जब गुजरात विजय करके आया था तो वहाँ पर बुलंद दरवाजा का निर्माण भी अकबर ने ही करवाया था। ओके, तो नाइन्थ का ऑप्शन हमारा क्या हो गया? डी। टेंथ देखिए, प्राचीन काल में गुप्त वाकाटक काल की प्रसिद्ध महिला शासक निम्नलिखित में से कौन थी? गुप्त वाकाटक काल की प्रसिद्ध महिला शासक ये थी आपकी प्रभावती। कौन थी? प्रभावती। प्रभावती दोस्तों चंद्रगुप्त द्वितीय की, चंद्रगुप्त द्वितीय आप जानते होंगे गुप्त वंश के महानतम शासक कौन थे? चंद्रगुप्त द्वितीय, जिनको विक्रमादित्य के नाम से भी जाना जाता था। इनके दरबार में भी नवरत्न कालिदास, वराहमिहिर, क्षपणक ये सब रहा करते थे। तो चंद्रगुप्त द्वितीय की बहन थी प्रभावती। ओके, इनका शादी हुआ था रुद्रसेन से, रुद्रसेन द्वितीय से इनका शादी हुआ था गुप्त प्रभावती प्रभावती का। और रुद्रसेन द्वितीय की जो मृत्यु हो गई थी उसके बाद इन्होंने ये अपनी सत्ता संभाली थी प्रभावती। कुबेर नाग और कुमार देवी ये चंद्रगुप्त द्वितीय की पत्नी ही थी। ओके, और राजश्री, राजश्री आपका हर्षवर्धन है, हर्षवर्धन जो था, हर्षवर्धन उसकी बहन थी राजश्री। तो ध्यान रखिए सभी। टेंथ का आंसर हमारे पास क्या हो गया? बी। एलेवेंथ, अधिकार परीक्षा का क्या अर्थ है? देखिए अधिकार परीक्षा आप पढ़ा, आपने पढ़ा होगा दोस्तों कि आर्टिकल 32 जो है अनुच्छेद 32, इसमें सुप्रीम कोर्ट पांच प्रकार का रिट जारी करता है। सुप्रीम कोर्ट पांच प्रकार का रिट जारी करता है दोस्तों। इसमें आपका बंदी प्रत्यक्षीकरण है, परमादेश है, प्रतिषेध है, उत्प्रेषण है, अधिकार परीक्षा है। ओके, पांच प्रकार का रिट जारी करता है आर्टिकल थर्टी फाइव थर्टी टू के अंतर्गत सुप्रीम कोर्ट जारी करता है। और इसी प्रकार से हाई कोर्ट भी दोस्तों आर्टिकल 226, 226 के अंतर्गत छः प्रकार का रिट जारी करता है हाई कोर्ट भी।
लेकिन हम सभी पूछा अधिकार परीक्षा, अधिकार परीक्षा का अर्थ क्या है, तो इसका अर्थ है आपका किस अधिकार से, किस अधिकार से। जैसे अधिकार परीक्षा के तहत जो है कोई अयोग्य व्यक्ति मान लीजिए किसी लोक सेवा पद धारण कर लेता है तो उसको इस अधिकार परीक्षा के द्वारा उसको रोका जा सकता है कि आप तो अयोग्य हैं, आप तो मतलब एलिजिबल नहीं है, फिर भी आप इस पोस्ट पर कैसे आ चुके हैं, किसी पब्लिक पोस्ट पर कैसे आ गए, तो अधिकार परीक्षा से उस पर ये पूछा जाता है। ऑलराइट, तो एलेवेंथ का ए ध्यान रखिएगा। एक्साइज ड्यूटी लगाई जाती है। एक्साइज ड्यूटी एक प्रकार का इनडायरेक्ट टैक्स है। ये वस्तुओं के उत्पादन पर दोस्तों अगर कोई भी चीज़ आप प्रोडक्ट कर, प्रोड्यूस करते हैं तो वहाँ पर क्या लगता है, बड़े पैमाने पर तो वस्तुओं के उत्पादन पर एक्साइज ड्यूटी लगता है। ये अपने आप में एक प्रकार का इनडायरेक्ट टेस्ट है, टैक्स है। जैसे जीएसटी, जीएसटी क्या है, जीएसटी भी एक प्रकार का अप्रत्यक्ष कर है, ठीक है। एक जुलाई 2017 को जीएसटी लागू किया गया था विजय केलकर समिति की सिफारिश दोस्तों, और एक सौ एकवां संविधान संशोधन है। जीएसटी में कौन है तो एक सौ एक, एक सौ एकवां संविधान संशोधन है, ओके। और जीएसटी के लिए जीएसटी काउंसिल का आर्टिकल कौन है तो two seventy nine A, article two seventy nine A में जीएसटी काउंसिल के बारे में लिखा हुआ है, ओके। तो ध्यान रखिएगा। एक्साइज ड्यूटी किस पे लगाया जाता है तो वस्तुओं के उत्पादन पर, प्रोडक्शन पर। थर्टीन, किस मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने संविधान का आधारभूत ढांचा का सिद्धांत प्रतिपादित किया था? देखिए बड़ा ही मतलब कॉमन क्वेश्चन कह सकते हैं, स्टैंडर्ड क्वेश्चन कह सकते हैं। अक्सर एग्जाम ये क्वेश्चन रिपीट होता है, ये क्वेश्चन किसी दूसरे एग्जाम में पूछा गया है और वही क्वेश्चन यहाँ पर प्रैक्टिस के लिए भी है। तो ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया दोस्तों और बार बार पूछा गया है। केशवानंद भारती केस आपने सुना होगा, 1973 में हुआ था, उसी में ये कहा गया था कि संविधान का आधारभूत ढांचा के बारे में उस केस में कहा गया था, ओके। इस सिद्धांत को उन्होंने प्रतिपादित किया था। तो केशवानंद भारती मामला थर्टीन का सी। एक है देखिए गोलकनाथ मामला। गोलकनाथ मामला ये गोलकनाथ और उसके पंजाब राज्य के बीच में हुआ था। इसमें जो सुप्रीम कोर्ट कहा था कि संसद जो है मौलिक अधिकार में जो आपका फंडामेंटल राइट है उसमें परिवर्तन नहीं कर सकता है, फंडामेंटल राइट में किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं कर सकता है। ऑल राइट, तो याद रखिएगा थर्टीन का हमारा सी हो गया, केशवानंद भारती केस। फोर्टीन, केंद्रीय बैंक का कार्य करती है, सेंट्रल बैंक का काम कौन करती है तो central bank of India, state bank of India, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक या रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। तो obviously reserve bank of India central bank है, बैंकों का बैंक कौन है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है। आरबीआई के बारे में ध्यान रखिए दोस्तों, इसकी स्थापना 1934 का एक्ट, 1934 का अधिनियम से हुआ है। कब? 1 अप्रैल 1935 को। आरबीआई का स्थापना 1 अप्रैल 1935 को हुआ है, 1934 का एक्ट था, ओके। इसका राष्ट्रीयकरण नेशनलाइजेशन कब हुआ तो 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को, 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को इसका राष्ट्रीयकरण हुआ। और आरबीआई के फर्स्ट गवर्नर को कौन हो थे तो सी डी देशमुख दोस्तों। फर्स्ट भारतीय पूछे तो सी डी देशमुख, आरबीआई के फर्स्ट भारतीय गवर्नर पूछे तो सी डी देशमुख। और अगर मान लीजिए ऐसे ही पूछ दे कि पहले गवर्नर कौन थे तो ऑसबॉर्न स्मिथ, मतलब भारतीय शब्द यदि नहीं लगाए तो ऑसबॉर्न स्मिथ, और फर्स्ट इंडियन बोल दे तो आपका सी डी देशमुख होना चाहिए, ओके। ये दोनों ध्यान रखिएगा, ये आरबीआई के गवर्नर है। वर्तमान में आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास हैं। ये क्वेश्चन पूछा गया एग्जाम में कि कैवें नंबर के हैं वो गवर्नर, तो 25वें नंबर के गवर्नर है आपका शक्तिकांत दास। ऑलराइट, ये ध्यान रखिएगा।
तो फोर्टीन का हमारा आंसर क्या होगा, डी। नेक्स्ट फिफ्टीन, बिहार का प्रसिद्ध पर्व है। देखिए क्या मतलब दोस्तों संयोग है कि आने वाले दिनों में छठ का पर्व है और यहाँ क्वेश्चन भी आ गया कि बिहार का प्रसिद्ध पर्व है छठ पूजा। बिहार का एक बहुत ही फेमस पर्व है छठ पूजा। आप सभी इसके लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होंगे छठ, क्योंकि छठ का घाट सब लोग बनाना चाहता है, जाता भी बनाता है। तो छठ पूजा बिहार का एक प्रसिद्ध पर्व है। दुर्गा पूजा बिहार में ही मनाते हैं, लेकिन बड़ी धूमधाम से पश्चिम बंगाल में मनाया जाता है। बैसाखी, बैसाखी वहाँ पंजाब की तरफ बैसाखी मनाया जाता है। गर्मी की छुट्टी ये स्कूली बच्चों का बहुत बड़ा त्यौहार है गर्मी की छुट्टी, क्योंकि इसमें लंबा छुट्टी मिलता है, तो ध्यान रखिएगा। फिफ्टीन का आंसर ए। सिक्सटीन, भारतीय अर्थव्यवस्था है, इंडियन इकोनॉमी किस प्रकार की इकोनॉमी है, मिश्रित है या मुक्त है या समाजवादी है या कोई नहीं। तो इंडियन इकोनॉमी दोस्तों अपने आप पर मिक्स्ड इकोनॉमी है। हमारा जो है क्या है तो भारतीय अर्थव्यवस्था आपका मिक्स्ड इकोनॉमी है। ओके, सिक्सटीन का ए, कोई प्रॉब्लम नहीं। सेवनटीन, हरित क्रांति के जनक माने जाते हैं। आसान क्वेश्चन है, अक्सर एग्जाम में रिपीट होता है दोस्तों। विक्रम साराभाई या डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन, हरगोविंद खुराना या वर्गीस कुरियन। तो एम एस स्वामीनाथन इंडियन में अगर कुछ नहीं कहें, मान लीजिए यहाँ ऑप्शन कुछ ऐसा नहीं था, सीधे एम एस स्वामीनाथन का नाम है तो यही जाएगा। लेकिन नॉर्मन बोरलॉग रहते, यूएसए के जो साइंटिस्ट थे नॉर्मन बोरलॉग, उनको पूरी दुनिया में हरित क्रांति का जनक माना जाता है। ओके, और इंडिया में स्वामीनाथन साहब को, तो यह ध्यान रखिएगा कि एम एस स्वामीनाथन हरित क्रांति के जनक, ग्रीन रेवोल्यूशन के जनक इसको माने जाते हैं। विक्रम साराभाई स्पेस, अंतरिक्ष जनक, भारत में अंतरिक्ष का जनक किसको माना जाता है तो विक्रम साराभाई को। हरगोविंद खुराना, इन्होंने आर्टिफिशियल जीन बनाया था दोस्तों, आर्टिफिशियल जीन बनाने का काम इन्होंने किया था हरगोविंद खुराना, और इनको 1968 में नोबेल पुरस्कार भी दिया गया था। आर्टिफिशियल जीन बनाया था, जेनेटिक कोड पर इन्होंने काम किया था, ठीक है, हरगोविंद खुराना। और वर्गीस कुरियन को जानते हैं लोग, milk man of India, milk man of India कौन है तो वर्गीस कुरियन। ओके, दूध क्रांति लाने वाले कौन थे, वर्गीस कुरियन। इनका जन्म केरल में हुआ था। एटीन, संसद द्वारा पारित विधेयकों पर राष्ट्रपति का हस्ताक्षर अनिवार्य क्यों है? कोई मान लीजिए कोई विधेयक, कोई एक्ट संसद पारित कर देता है, उसमें राष्ट्रपति का जो साइन है अनिवार्य क्यों है? ऑब्वियसली ये एसेंशियल है, जरूरी है। क्यों? क्योंकि जब तक राष्ट्रपति उस पर हस्ताक्षर नहीं करते तब तक वो कानून नहीं बन पाता है। ओके, तो देखिए फर्स्ट है वह कार्यपालिका का अध्यक्ष होता है, बिल्कुल। आर्टिकल 53 आपने पढ़ा होगा दोस्तों। आर्टिकल 53 क्या कहता है कि राष्ट्रपति जो है कार्यपालिका का, कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होती है। ओके, कार्यपालिका की शक्ति राष्ट्रपति में निहित होती है, तो राष्ट्रपति जो है कार्यपालिका का अध्यक्ष होता है, बिल्कुल। वह कानून को लागू करने की जिम्मेदारी लेता है, बिल्कुल। जो कोई भी कानून लागू होगा उसका जिम्मेदारी राष्ट्रपति लेते हैं। वह राज्यसभा के संप्रभुता का भी प्रतीक है, ये भी सही है। तो डी ऑप्शन हमारा करेक्ट है, ऑप्शन डी, एटीन का डी। हाल ही फिलहाल में दोस्तों राष्ट्रपति का चुनाव हुआ है। चुनाव याद रखिएगा सोलहवां चुनाव था, राष्ट्रपति का कौन सा चुनाव था, सोलहवां चुनाव था। लेकिन व्यक्तिगत रूप से जो द्रौपदी मुर्मू जी राष्ट्रपति बनी है, महामहिम बनी है, वो पंद्रहवीं, व्यक्तिगत रूप से पंद्रहवीं राष्ट्रपति है, क्योंकि एक बार डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद दोस्तों दो बार वो राष्ट्रपति बन चुके हैं, लगातार दो बार।
तो क्रम में एक का अंतर आता है। सोलहवां चुनाव था, लेकिन व्यक्तिगत रूप से मुर्मू, द्रौपदी मुर्मू जो है पंद्रहवीं राष्ट्रपति बनी है। ओके, 25 जुलाई 2022 को उन्होंने शपथ लिया है। और आर्टिकल बावन आप जानते हैं भारत के एक राष्ट्रपति होगा। आर्टिकल तिरपन कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति के अंदर निहित होगा। आर्टिकल चौवन क्या है तो निर्वाचक पद्धति किस प्रकार से उसका मतलब elect M P M L A जो उसको वोट करती है उसके बारे में है। पचपन में है कि single transfer transferable S T V, single transferable vote के माध्यम से उनका चुनाव होगा। ओके, तो ये पूरा आर्टिकल उनको पता, आपको पता होना चाहिए। साठ में आर्टिकल सिक्सटी में शपथ के बारे में लिखा हुआ है। इकसठ में महाभियोग इम्पीचमेंट मतलब राष्ट्रपति को हटाने का हटाने का तरीका है। आर्टिकल इकहत्तर इसमें है कि राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति के चुनाव में किसी प्रकार का विवाद होता है तो उसका निपटारा सुप्रीम कोर्ट करेगा। आर्टिकल बहत्तर में राष्ट्रपति के पास जो क्षमादान की शक्ति होती है उसके बारे में लिखा हुआ है। तो राष्ट्रपति से रिलेटेड जितना भी आर्टिकल है, बस यही बावन से आपको सिक्सटी तक उसका आर्टिकल पता होना चाहिए, इकहत्तर पता होना चाहिए, बहत्तर पता होना चाहिए, इतना अगर पता है तो। और एक अध्यादेश राष्ट्रपति दोस्तों आर्टिकल एक सौ तेईस के से आर्टिकल एक सौ तेईस में राष्ट्रपति का अध्यादेश के बारे में उल्लेख है, ये आपको पता होना चाहिए। ओके, तो एटीन का डी हो गया। और देखिए दोस्तों कि संसद द्वारा पारित कोई भी विधेयक होता है तो राष्ट्रपति आर्टिकल एक सौ ग्यारह के तहत, एक सौ ग्यारह के तहत उस पर हस्ताक्षर कर देता है तो वो कानून बन जाता है। तो याद रखिएगा आर्टिकल एक सौ ग्यारह भी। आर्टिकल एक सौ ग्यारह क्या कहता है कि कोई भी मान लीजिए कोई विधेयक संसद द्वारा पारित हो गया है और राष्ट्रपति उस पर साइन कर देती है तो उसके लिए कौन सा आर्टिकल है, आर्टिकल एक सौ ग्यारह। ओके, आठ दो तीन आर्टिकल और ध्यान रखिए। आर्टिकल एक सौ आठ क्या कहता है, ज्वाइंट सिटिंग के बारे में कि ज्वाइंट सिटिंग राज्यसभा और लोकसभा का जो ज्वाइंट सिटिंग होता है संयुक्त बैठक, उसका उल्लेख आर्टिकल एक सौ आठ में है। एक सौ दस में आपका मनी बिल के बारे में, मनी बिल का उल्लेख एक सौ दस में है। और एक सौ बारह में आपका एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, ये मतलब बजट, बजट का जो आप नाम सुनते होंगे तो बजट के बारे में एक सौ बारह में उल्लेख है। वैसे बजट शब्द का उल्लेख कहीं भी संविधान में नहीं है, लेकिन एनुअल, एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट का शब्द का चर्चा है, उसी का मतलब बजट हो जाता है, वो आर्टिकल एक सौ बारह में है। ओके, ये थोड़ा ध्यान रखिए। नाइनटीन, ऐसी मुद्रा जिसकी विनिमय दर सरकार द्वारा प्रभावित होती है, तो कोई ऐसा करेंसी जिसका जो एक्सचेंज रेट है सरकार उसको कंट्रोल करता है, ऐसी मुद्रा को क्या कहते हैं, उस प्रकार की मुद्रा को दोस्तों प्रबंधित मुद्रा कहते हैं। क्या कहते हैं, प्रबंधित मुद्रा कहते हैं। नाइनटीन का डी। दुर्लभ मुद्रा, ऐसी मुद्रा मतलब जो बहुत कम अवेलेबल हो उसको हम दुर्लभ मुद्रा, मतलब जो आसानी से उपलब्ध ना उसको हम क्या कहते हैं, दुर्लभ मुद्रा कहते हैं। ओके, तो नाइनटीन का हमारा आंसर क्या हो गया, डी हो गया। ट्वेंटी, बुल और बियर शब्द किसमें संबंधित है, किससे संबंधित है? बुल और बियर आप सुना होगा दोस्तों, the big bull, big bull एक मूवी भी आई थी। स्टॉक एक्सचेंज दोस्तों, स्टॉक मार्केट, स्टॉक मार्केट से रिलेटेड शब्द है द बिग बुल, आपने सुना होगा, हर्षद मेहता पर एक आई थी the big bull movie, Abhishek Bachchan उसमें थे।
तो बुल शब्द का मतलब कोई ऐसा व्यक्ति जो चाहता है कि शेयर का रेट बढ़ जाए, शेयर का रेट बढ़ जाए उसको बुल कहते हैं। और बियर मतलब कोई ऐसा व्यक्ति जो शेयर के गिरने का इंतजार करता है तो उसको बियर कहते हैं। स्टॉक एक्सचेंज से रिलेटेड है, आप जानते हैं दोस्तों भारत में अपने यहाँ कम से कम दो तो जानते ही होंगे। National stock exchange, national stock exchange इसकी स्थापना उन्नीस सौ बिरानवे में हुई थी फेरवानी समिति की सिफारिश पर। ओके, फेरवानी समिति की सिफारिश पर। और इसका जो इंडेक्स है, सूचकांक, आपने कभी सुना होगा निफ्टी और सेंसेक्स। तो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का सूचकांक क्या है तो निफ्टी। सुने होंगे कि निफ्टी इतना अंक से बढ़ गया, इतना अंक से गिर गया, या सेंसेक्स इतना अंक के, के उछाल के साथ रहा है, या अभी फेस्टिवल में जैसे गिर गया है या कुछ ऐसा, तो ये उसका इंडेक्स है। तो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की स्थापना उन्नीस सौ बिरानवे में हुई थी, इसका इंडेक्स का नाम है निफ्टी। और एक होता है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, बीएसई, आप सुना होगा दोस्तों बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, इसका स्थापना दोस्तों 1875 में, बहुत पहले 1875 में एशिया का सबसे पुराना, एशिया का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज है, 1875 में इसकी स्थापना हुई थी। और इसका जो इंडेक्स है उसका नाम क्या है तो आपका सेंसेक्स। सेंसेक्स के बारे में आए दिन न्यूज़पेपर में सब हर जगह, यदि आप शेयर मार्केट में अगर इंटरेस्टेड है तो आप जानते ही होंगे, तो सेंसेक्स इसका इंडेक्स है सेंसेक्स। 21 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिए राज्य चुनाव आयोग नगर पालिका चुनाव किस अनुच्छेद के अधीन संचालित हुए नियमित नियंत्रित करता है तथा उसका अध्यक्षण करता है। हाल फिलहाल में अभी इन दिनों जो नगर निगम कह सकते हैं, नगर पालिका, नगर निगम, नगर परिषद का चुनाव चल रहा है, ओके, और चुनाव होने वाला है, शायद स्टे लग गया है, लेकिन जैसे ही स्टे खत्म होगा या स्टे खत्म हो गया होगा, I don't know, उसका चुनाव होगा। तो इसका उल्लेख दोस्तों नगर निगम हो या नगर पालिका का चुनाव का उल्लेख में किसमें है तो आर्टिकल 243 के, आर्टिकल 243 के ध्यान रखिएगा, आर्टिकल 243 के में आए दिन एग्जाम में पूछा जा सकता है क्योंकि हाल फिलहाल का घटना है। ओके, और कुछ क्वेश्चन देखिए 22, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 22, कौन सी समिति आपराधिक राजनीतिज्ञ और नौकरशाही संबंधित पर गठित किया गया था? ये समिति के बारे में दोस्तों प्रत्येक बार एग्जाम में आप Bpsc के एग्जाम में देखते होंगे, Bpsc जो प्री हुआ था उसमें भी क्वेश्चन पूछा था और दोबारा जो अभी हुआ है हाल फिलहाल उसमें भी ये समिति से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा पूछता ही है। तो देखिए आपराधिक राजनीतिज्ञ मतलब राजनीति का जो अपराधी से लेन देन है उसका और नौकरशाही का, वो कौन सी समिति इस पर बात करती है या इस पर कौन सा समिति गठित किया गया था तो बोहरा समिति। कौन सा? बोहरा समिति। ओके, और तारकुंडे समिति और इंद्रजीत समिति दोस्तों, तारकुंडे और इंद्रजीत समिति जो है आपका चुनाव सुधार से संबंधित था। किससे? इलेक्शन में रिफॉर्म, इलेक्शन रिफॉर्म से संबंधित था आपका तारकुंडे समिति और इंद्रजीत समिति। और संथानम समिति, ये Bpsc जो पहले हुआ था अप्रैल मई में, उसमें संथानम समिति से क्वेश्चन पूछा था कि संथानम समिति का संबंध किससे है तो सेंट्रल विजिलेंस कमीशन, आप पढ़े होंगे केंद्रीय सतर्कता आयोग, केंद्रीय सतर्कता आयोग की स्थापना दोस्तों संथानम समिति की सिफारिश पर हुआ था। ओके, और सेंट्रल विजिलेंस कमीशन के वर्तमान में हेड कौन है तो सुरेश पटेल, सुरेश पटेल इसके हेड हैं वर्तमान में। अक्सर सीवीसी से, सेंट्रल विजिलेंस कमीशन से क्वेश्चन आता है तो इंपॉर्टेंट टॉपिक है। खैर हमसे आपराधिक राजनीतिज्ञ के बारे में पूछा था तो ये है आपका बोहरा समिति।
ट्वेंटी थर्ड, बिहार का वह जिला कौन है जहां महिलाओं की संख्या पुरुष से अधिक है? देखिए कह रहा है कि लिंगानुपात, बिहार में लिंगानुपात कहाँ पर ज़्यादा है? तो देखिए बिहार में अगर सबसे ज़्यादा लिंगानुपात की बात करें दोस्तों तो गोपालगंज में, गोपालगंज में लिंगानुपात मतलब महिलाओं की संख्या पुरुषों की संख्या से ज़्यादा है, ठीक है। और सबसे कम कहाँ पर है लिंगानुपात? तो मुंगेर में। तीन चार पॉइंट याद रखिए, बिहार के सेंसस से जो क्वेश्चन है कुछ आता है। सबसे पहले लिंगानुपात में मैक्सिमम मिनिमम की बात करते हैं तो लिंगानुपात दोस्तों बिहार में सबसे ज़्यादा कहाँ है? गोपालगंज में है। और सबसे कम कहाँ पर आपका? मुंगेर में है। एजुकेशन के बारे में बात करते हैं, लिटरेसी बिहार में सबसे ज़्यादा लिटरेसी कहाँ है? तो रोहतास में। सबसे ज़्यादा लिटरेसी याद रखिएगा रोहतास में लिटरेसी रेट सबसे ज़्यादा है। और सबसे कम कहाँ पर आपका? पूर्णिया में, पूर्णिया में सबसे कम लिटरेसी रेट है। तो अभी तक हमने दोस्तों लिंगानुपात, लिंगानुपात में पूछे तो गोपालगंज में सबसे ज़्यादा, सबसे कम आपका मुंगेर में। लिटरेसी रेट पूछे तो रोहतास में सबसे ज़्यादा है, पूर्णिया में लिटरेसी रेट सबसे कम है। एक और जनसंख्या घनत्व, वो भी कभी कभी पूछ देता है। पॉपुलेशन डेंसिटी दोस्तों सबसे ज़्यादा कहाँ पर? तो मैक्सिमम है आपका शिवहर। शिवहर छोटा सा एक जिला है, आप जानते होंगे, पश्चिमी चंपा, पूर्वी चंपारण, सीतामढ़ी और मुजफ्फरपुर के बीच में शिवहर है। तो शिवहर का जो पॉपुलेशन डेंसिटी है सबसे ज़्यादा है। और सबसे कम आपका कैमूर का दोस्तों, कैमूर का पॉपुलेशन डेंसिटी, कैमूर का पॉपुलेशन डेंसिटी सबसे कम है। तो ये ध्यान रखिएगा तीन डाटा, लिंगानुपात, साक्षरता और पॉपुलेशन डेंसिटी। लिंगानुपात आपका गोपालगंज मुंगेर हो गया, साक्षरता में आपका रोहतास और पूर्णिया हो गया, और जनसंख्या घनत्व आपका शिवहर और कैमूर हो गया। ये तीनों डाटा ध्यान रखिएगा। हमारा आंसर यहाँ क्या होगा दोस्तों? 23 का सी, क्योंकि बिहार के सेंसस से बिहार के हर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। 24, भारत सरकार ने निम्नलिखित में से किस शासक से अपना प्रतीक लेकर अपनाया? कहने का मतलब कि भारत सरकार ने जो अपना स्तंभ राष्ट्रीय चिन्ह जो हमारा दोस्तों किससे हमने लिया है? तो अशोक के, अशोक का जो सारनाथ का जो सिंह स्तंभ था उसी से हमने अपना वो चिन्ह लिया है, प्रतीक लिया है। ओके, हाल ही फिलहाल में इस चिन्ह को आप दे, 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 सुने भी होंगे न्यूज़ में दोस्तों कि सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट जो संसद भवन का नया संसद भवन निर्माण हो रहा है, वहाँ पर नया शेर का चित्र जो है वहाँ पर लगाया गया है, जिस पर बहुत सारा वाद विवाद भी हुआ था कि शेर के चित्र को या शेर का जो दांत है कुछ ज़्यादा ही नोकीला दिखा दिया गया है। खैर वो सब ऐसे ही टॉपिक है अपना डिस्कशन का। तो ऑप्शन सी है। पुलिकेशन टू दूसरे द्वितीय का नाम, पुलिकेशन द्वितीय का नाम आपने सुना होगा दोस्तों, ये चालुक्य वंश के महानतम शासक थे। इसने हर्षवर्धन को हराया था। पुलिकेशन द्वितीय ने हर्षवर्धन को हराया था। ओके, और पुलिकेशन द्वितीय को दोस्तों नरसिंह वर्मन फर्स्ट, नरसिंह वर्मन फर्स्ट जो था पल्लव वंश के राजा, पल्लव वंश के राजा नरसिंह वर्मन फर्स्ट पुलिकेशन द्वितीय को हराया था, याद रखिएगा। देखिए पुलिकेशन द्वितीय जो चालुक्य वंश का राजा था इसने हर्षवर्धन को हराया था। हर्षवर्धन भी अपने आप के प्रतापी राजा था उन दिनों। और, और पुलकेशन द्वितीय को किसने हराया था? तो नरसिंह वर्मन फर्स्ट जो कि पल्लव वंश के राजा थे, और इन्होंने ये वातापी कुंड का उपाधि धारण किया था, क्योंकि पुलकेशन चालुक्य वंश का जो राजधानी था वातापी था, वातापी या बादामी। कृष्णदेव राय को आप जानते होंगे, विजयनगर साम्राज्य के महानतम शासक थे कृष्णदेव राय। इनकी एक पुस्तक है दोस्तों मलयालम भाषा में, जिसका नाम है आमुक्त मालदा। क्या आमुक्त मालदा किसने लिखा है? तो कृष्णदेव राय जी ने लिखा है। और कनिष्क, कनिष्क को तो जानते होंगे, कुंडलवन कनिष्क, कुंडलवन कश्मीर में कनिष्क ने चौथी बौद्ध संगति को आयोजित करवाया था, जिसके अध्यक्ष वसुमित्र और उपाध्यक्ष अश्वघोष थे दोस्तों। ये क्वेश्चन BPSC बार बार पूछती है। ओके, तो कनिष्क को भी आप जानते होंगे। 25 दीपावली घोषणा किसने और कब की? तो देखिए दीपावली घोषणा उन्नीस सौ उनतीस में लॉर्ड इरविन ने किया था। ओके, उन्नीस सौ उनतीस में लॉर्ड इरविन ने किया था। लॉर्ड इरविन का कार्यकाल याद रखिए दोस्तों, क्योंकि अक्सर क्वेश्चन पूछ देता है कि उन्नीस सौ छब्बीस से उन्नीस सौ इकतीस के बीच में कौन था। तो लॉर्ड इरविन जो था उन्नीस सौ छब्बीस से लेकर उन्नीस सौ इकतीस के बीच में था और दीपावली घोषणा उन्नीस सौ उनतीस में लॉर्ड इरविन ने ही किया था। उन्नीस सौ छब्बीस से इकतीस के बीच में कई सारा काम हुआ, जैसे उन्नीस सौ अट्ठाईस में आपको पता होगा साइमन कमीशन भारत आया था दोस्तों लॉर्ड इरविन के टाइम में ही, ठीक है। नेहरू रिपोर्ट उन्नीस सौ अट्ठाईस में ही मोतीलाल नेहरू ने जारी किया था लॉर्ड इरविन के टाइम में ही। ओके, और कांग्रेस का जो लाहौर अधिवेशन जिसमें पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी उन्नीस सौ उनतीस में, ये भी इसी के लॉर्ड इरविन के समय में हुआ था। दांडी मार्च सविनय अवज्ञा जो उन्नीस सौ तीस में स्टार्ट हुआ था, ये भी लॉर्ड इरविन के समय में हुआ था। और गांधी इरविन पैक्ट, जिसको दिल्ली पैक्ट के नाम से भी जानते हैं दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दिल्ली पैक्ट, दिल्ली पैक्ट या उसको गांधी इरविन पैक्ट भी कहते हैं, पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस को कब हुआ था? पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस को गांधी जी और लॉर्ड इरविन के बीच में, तो ये भी अपने आप में इंपॉर्टेंट है। और पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस को दिल्ली पैक्ट हुआ था, जिसमें बात हुआ या कि गांधी जी द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए जहां इंग्लैंड जाएंगे और साथ ही साथ जो आपका सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट है उसको स्थगित कर देंगे या उसको बंद कर देंगे। तो कुछ दिनों के लिए जब गांधी जी इस पैक्ट पे बात हुआ था तो बंद कर दिए थे, लेकिन जब वहाँ बात नहीं बना द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में, तो वहाँ आके दोबारा से फिर से चालू कर दिए सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट। ये सब चीज़ें याद रखिएगा। तो दीपावली घोषणा लॉर्ड इरविन के समय में ही उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था, ध्यान रखिएगा। पच्चीस का बी। ट्वेंटी सिक्स, प्राचीन पुस्तका पुस्तक इंडिका किसने लिखा है? तो इंडिका और कौटिल्य का जो अर्थशास्त्र, इसके बारे में क्वेश्चन आता है। तो इंडिका दोस्तों सेल्यूकस निकेटर का जो दूत था मेगास्थनीज, जो कि चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आए थे, इन्होंने क्या लिखा था? इंडिका। कौटिल्य जानते हैं दोस्तों चाणक्य, इन्होंने अर्थशास्त्र लिखा था। ओके, ट्वेंटी सेवन, फ्रांसीसी क्रांति का नारा क्या था? तो फ्रांसीसी क्रांति का नारा था दोस्तों जैसे जनता की जनता के द्वारा और जनता के लिए बनाई गई सरकार, ये तो अब्राहम लिंकन बोले थे, अमेरिका के राष्ट्रपति रह चुके हैं अब्राहम लिंकन, बहुत ही मतलब कह सकते हैं पावरफुल मैन थे, बहुत नीचे से उठ के बहुत ऊपर तक गए थे। कहते हैं ना कि आदमी कहीं से कहीं पहुंच सकता है, बस खुद में विश्वास होना चाहिए। तो अब्राहम लिंकन दोस्तों बहुत ही कह सकते हैं पीछे पिछड़े हुए समाज से थे अमेरिका में, और अमेरिका के राष्ट्रपति तक बने, बहुत बड़ी उपलब्धि थी। स्वतंत्रता, समानता, बंधुता, ये आपका फ्रांसीसी क्रांति का नारा था। फ्रांसीसी क्रांति 1789 में, 1789 में दोस्तों ये स्टार्ट हुआ था, जिसमें नारा दिया गया था स्वतंत्रता, समानता और बंधुता। और एक राष्ट्र एक नेता एक झंडा, इसका नारा दोस्तों आपका हिटलर, एडोल्फ हिटलर, जर्मनी के जो तानाशाह थे एडोल्फ हिटलर ने दिया था। और फ्रांस की राजक्रांति आपका वही फ्रांस की जो क्रांति सेवनटीन एटी नाइन में सत्रह सौ नवासी में शुरू हुआ था, लुइस सोलहवां के शासनकाल में। लुइस सोलहवां जो वहाँ पर था उस, उसके शासनकाल के विद्रोह में ही वहाँ पर क्रांति स्टार्ट हुआ था। नेक्स्ट आपका विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो विश्व का सबसे बड़ा द्वीप आपका ग्रीनलैंड। ग्रीनलैंड दोस्तों विश्व का सबसे बड़ा द्वीप है। ओके, मेडागास्कर आपका हिंद महासागर में स्थित द्वीप है। श्रीलंका तो ये द्वीपीय देश है, द्वीपीय देश है ही दोस्तों, बड़ा द्वीपीय देश है, हिंद महासागर में ही है। न्यूजीलैंड भी आपका प्रशांत महासागर में न्यूजीलैंड है। ओके, तो ये ध्यान रखिएगा। ऑप्शन सी हमारा करेक्ट हो गया, सबसे बड़ा द्वीप ग्रीनलैंड। 29, भारत के राष्ट्रपति के बारे में क्या असत्य है? तो न्यूनतम आयु वर्ग 35 वर्ष होने चाहिए राष्ट्रपति बनने के लिए, बिल्कुल सही बात है। कार्यकाल 8 वर्ष, जी नहीं दोस्तों, भारत के राष्ट्रपति का कार्यकाल आपका 5 वर्ष होता है। राष्ट्रपति हो, प्रधानमंत्री हो, सबका कार्यकाल 5 वर्ष का होता है। और राष्ट्रपति के कार्यकाल के बारे में आर्टिकल छप्पन में, आर्टिकल छप्पन में आपका कार्यकाल के बारे में लिखा हुआ है, ये भी ध्यान रखिएगा। ओके, त्यागपत्र उपराष्ट्रपति को देता है, बिल्कुल ये ध्यान रखिएगा दोस्तों, क्योंकि अक्सर लोगों को याद रहता है कि जो शपथ दिलाता है त्यागपत्र हम उसी को देते हैं। नहीं, राष्ट्रपति शपथ लेती है सीजीआई, जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया से, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के पास मतलब उसके सामने शपथ लेती है, लेकिन वो अगर त्यागपत्र देना चाहे तो उपराष्ट्रपति को देगी। ओके, महाभियोग से हटाया जा सकता है, ऑब्वियसली आर्टिकल 61 में उल्लेख है राष्ट्रपति का महाभियोग से, जिसने हम जो हम अमेरिका से लिया था उसको महाभियोग से हटाया जा सकता है। तो ये सब सही है, उसका कार्यकाल 5 वर्ष का होता है, ऑप्शन बी इनकरेक्ट है। 30, स्वतंत्र भारत का प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन था? भारतीय गवर्नर जनरल दोस्तों सी राजागोपालाचारी, आप जानते होंगे सी राजागोपालाचारी प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल थे। यदि भारतीय नहीं लिखते तो लॉर्ड माउंटबेटन वो गवर्नर जनरल थे, याद रखिएगा ऑप्शन ए 30 का ए। और जनरल एन करियप्पा का नाम आप जानते होंगे दोस्तों, जनरल ये कमांडर इन चीफ थे, भारत के स्वतंत्र भारत के प्रथम commander in chief general Cariappa थे। और प्रथम मुख्य न्यायाधीश, प्रथम न्यायाधीश के बारे में पूछे या सीजीआई जिसको चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कहते हैं, वो कौन थे आपका? हीरालाल कानिया, हीरालाल जे कानिया थे। ओके, ये भी ध्यान रखें। 31, दिलवाड़ा के जैन मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो ये चालुक्य ने दोस्तों, दिलवाड़ा का जो जैन मंदिर है उसका निर्माण जो गुजरात में चालुक्य वंश के राजा थे भीम प्रथम, उसका एक सामंत था विठल देव, उसने ही चालुक्य मतलब जैन दिलवाड़ा का जैन मंदिर का निर्माण करवाया था। ओके, 32, राष्ट्रपति को निम्नलिखित में से कौन शपथ दिलाता है? तो राष्ट्रपति को भारत के मुख्य न्यायाधीश, chief justice of India, chief justice of India दोस्तों राष्ट्रपति को मतलब शपथ दिलाता है। और राष्ट्रपति अपने आप में हम बोले हैं इंपॉर्टेंट है दोस्तों, राष्ट्रपति को अच्छे से पढ़ के जाएं, क्योंकि Bpsc में भी उपराष्ट्रपति से एक क्वेश्चन आया हुआ वो लेकिन थोड़ा एडवांस क्वेश्चन था कि उनको कितना वोट मिला था, वो क्वेश्चन पूछ लिया था। नंबर बहुत कम लोग ध्यान रखते हैं, लेकिन राष्ट्रपति से रिलेटेड आप उसको सारा आर्टिकल वगैरह ध्यान रखें, तो मुख्य न्यायाधीश जो है उनको शपथ दिलाते हैं। इस वीडियो में दोस्तों हम 32 तक डिस्कस किए हैं, आगे जरूर हम दूसरे वीडियो में डिस्कस करेंगे इसे आगे। प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा आपको ये वीडियो कैसा लगा। ओके, इसके अलावा दोस्तों यदि आप बुक रीड करते हैं तो एक बेहतरीन किताब है दुष्यंत कुमार, आप जानते होंगे दोस्तों हिंदी राइटर हैं, बहुत सुंदर कविता लिखते हैं। इनके कविता के बारे में आपने सुना भी होगा कि हो गई है पीर पर्वत सी पिघलनी चाहिए, इस हिमालय से कोई गंगा निकलनी चाहिए। और इसका सीधे अंतिम लाइन बोलते हैं दोस्तों कि मेरे सीने में नहीं तो तेरे सीने में सही, हो कहीं भी आग लेकिन आग जलनी चाहिए। बड़ा ही सुंदर कविता है, इसके बुक के अंदर है, मैं हमने हाल ही फिलहाल में इसको परचेज़ किया दोस्तों, पढ़ा अच्छा लगा। आप भी अगर परचेज़ करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, इसको खरीद सकते हैं। इसके अलावा भी बहुत सारा किताब है, देखिए the psychology of money, the subtle art of not giving a fuck, atomic habits, ये सब किताब आप खरीद सकते हैं। अच्छी अच्छी किताब है, थोड़ा बहुत सिलेबस के बाहर भी हमें पढ़ना चाहिए दोस्तों। Okay, secrets of the millionaire mind, ये भी अच्छी किताबें हैं। डी हार्व एकर का do it to do, ये भी अच्छा किताब है। प्रोस्टे-, procrastination जो अधिकतर स्टूडेंट्स को रहता है, क्या करें ना करें कब करें, आ, हमेशा काम को कल पे टालते रहते हैं, तो किसी प्रकार का इम्प्रूव, इम्प्रूवमेंट नहीं लग रहा है दोस्तों, तो थोड़ा आपको बदल के देखना चाहिए, चीज़ों को बदल बदल के करना चाहिए, सब चीज़ अच्छा लगने लगेगा। ये the art of public speaking, ये भी बेहतरीन किताब है। और चिंता छोड़ो सुख से जियो, ये भी किताब है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोस्तों सारे किताब का लिंक है, आप वहाँ से जाके कोई, कोई भी अच्छा आपको लगे जो भी आपको पसंद हो, हिंदी इंग्लिश में दोनों है, बहुत सारे किताब है, आप जाकर वहाँ से परचेज कर सकते हैं। अभी अमेजोन पे डिस्काउंट चल रहा है तो हो सकता है कि आपको वहाँ डिस्काउंट मिल जाए। देखिए इसके अलावा भी हम बहुत सारे किताब परचेज करके बहुत पढ़ भी चुके हैं। The alchemist, atomic habits आपके अवचेतन मन की शक्ति है, रुक जाना नहीं, dark horse, नारी जीवन की कहानियाँ, गबन, प्रेमचंद जी हमको अच्छे लगते हैं तो प्रेमचंद रसमीरथी हो या रामधारी सिंह दिनकर जी का हो, उनका हमने बहुत सारा किताब पढ़ा है दोस्तों, आपको भी पढ़ना चाहिए। Rich dad poor dad, ये भी अच्छी किताब है, फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट कैसे रहा जाए, कैसे बना जाए खुद, अ, या पढ़ के समझ सकते हैं दोस्तों। अनफक योर ब्रेन अच्छी किताब है, एंजाइटी डिप्रेशन एंगर से रिलेटेड, अगर इसमें किसी प्रकार का प्रॉब्लम हो, मतलब कोई भी प्रॉब्लम हो दोस्तों, आप किसी को बोल नहीं पाते, किताब में सारे प्रॉब्लम तो पहले से लिखा होता है क्योंकि किसी ने अपने अनुभव पर लिखा है, और सिर्फ अपना अनुभव नहीं है, पूरी दुनिया का अनुभव उसमें लिखते हैं दोस्तों। तो ज़रूर किताब पढ़ना चाहिए, एक बार इसमें इन्वेस्ट कीजिए, आपको अच्छा लगेगा। ओके दोस्तों, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे बुक्स का लिंक है, आप जो चाहें उसको परचेज कर सकते हैं, कुछ किताब मंगवाइए और सिलेबस के बाहर थोड़ा बहुत पढ़ के देखिए, अच्छा लगेगा। ओके, और ये वीडियो अच्छी लगी दोस्तों तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कोई क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।